हेलो स्टुडेंट, एट स्टांडर नू गुजराती नू थार्ड चैप्टर गुजराती मा जेम जेम तमें भणता जशों एम एम घणाव दा लेख कने कवियों नी रचेले ही रचनाओं भणवान वारवावश है आजे थार्ड चैप्टर द्वी दल एटले बे दल यहां बे वारतावनों सम्मु छे औने लेखक छे डॉक्टर आईके विजडी वाड़ा जो ये तेमनू कंट्रिबुश्यन गुजराती साही तेमा कीवू छे नुटे वो शूं करे छे डॉक्टर आईके विजडी वाड़ानों फोटो छे मोड भावनगर अत्यारे वसेला छे विजडी भावनगर नाज वतनी छे तेमनू द्यावसाई डॉक्टर छे पन खुप सारू लखी पन रहा छे अने लेखक तरीके पन ख्याती पामेला छे खास करीने ते बाड़कोना इले पेडियाट्रिशन छे बाड़कोना डॉक्टर छे अने हाल ते डॉक्टर तरीके पन सेवा बज़ावे छे तेमने केवा पुस्तको लख्या छे तेनी वाद करिये तो तेमने घणी बदी नानी वार्ताओनी बुक्टर नी अखा सीरीज वाइज सेट लख्या छे तदू प्रांत तेमने केटलिक नॉवेलो पन लखी छे जैनू नाम छे हीरानों खजानों लाल टुन नी गुफाव मा अंतरिक्ष नी सफरे बर्मूडा ट्राइंगल साथिदार नी शोध मा सोना नी नदी नी शोध मा अब अधी इज नवल कथाओ खुब सरण भाष्या मा लखायली छे अन्ने तमर उमर ना बाड़ोकोने माचवानी खुब मज़ावे भी छे तो त्यारे e-book अवेलेबल छे मार्केट मा तमने बुक मना मड़े तो e-book पर एमनी घणी बदी वार्ताओ अन्ने नॉवेलों पन उपलब्त छे जे तमे पांची शको चो आउपरां तेमने शौट स्टोरीज लखी छे ये शौट स्टोरी मां आ ऐसीरीज छे अन्ने पांच पुस्तको शौट स्टोरी ना खुब रख्या छे जे मां चे मोती चारो अम्रुत नो उड़कार प्रेम नो पगरव मननो माडो अ अन्ने अंतर्नो उजास आपड़े जे वार्ताओ भडवाना छे ए वार्ता प्रेमनो पगरव नामना पुस्तक माधी लेवा मावी छे आ पुस्तक मापण गणी नानी नानी स्टोरीज उपलप छे औने बोज सरण भषामा तेओ लखे छे वांचवानी बोज मजावे छे खास करीने तमनी वार्ताओ छे ए कोई के पोस्ट करी होए सोशल मीडिया पर औने पोस्ट करेली वार्ता ने गुजरादी भषामा सरण रीते प्रस्तुत करे छे अनलखे छे वांचवानी खूब मजा आवे छे तो हुँ एव इच्छो चुके आपड़े थोड़ु थोड़ु मांचवानों प्रहेतन करवानों शरू करिये तो आवा लेखकनी सरण भाषानी पुस्तकोनों वांचन करिने शरूआत करिये शकिये तो जोई ए आजे एमनी द्वी दल मा बे वार्ता ओशे मा पहली वार्ता मुर्ती जोई ए वात बोच सामान्या छे वार्तानु नाम छे मुर्ती एक मानस एक वकद पुताना गाम मा बनी रहेला नवा मंदिर नू निर्मान करिये जुवा गयो हतो निर्मान करिये एकले नवु बन्तु मंदिर निर्मान करिये क्यावाई एक कुई जानकार नो तो बस एमन जुवा माटे गयो हतो तो एक शिल्पी खुबज एका ग्रता थी हारस पहाणना पत्थर माथी बगवाननी मूर्ती घड़ी रहो हतो शिल्पी एटले जे पत्थरों माथी कोत्रणी करिने मूर्ती बनावनु गाम करेते एका ग्रता थी एटले खुबज कॉंसेंट्रेशन थी आरस पहाणनी पत्थर नी मूर्ती बनावी रहो हतो पिला मानस्त ने एना काम मा रस पड़ी गयो ए शिल्पी नी बाजू मा बैसी गयो अचानक एनू ध्यान बाजू मा पड़ेली एवीज अन्ने एक मूर्ती पर पड़ियो एने नवाई लागी एने शिल्पी ने पूछियो मंदीर मा एक सर्खी आ बे मूर्तियों नी जरूर छे ना, शिल्पी ये जवाब आप्यो आवी एकज मूर्ती नी जरूर छे परन्तु आ बीजी मूर्ती मा थोड़ू नुक्षान थवा थी छेल्ली घडिये पड़ती मूक्वी पड़ी शे पिला मानस से उभा थाई ने पड़ती मूकाईली मूर्ती ने तरफ थी तपासी जोई एने तो कोई जग्याए काई पड़ नुक्षान न देखायो एने आश्चेडे साथे शिल्पी ने फरीथी पूछियो आ मुर्ती मा मने तो काई नुक्षान देखातु न थी तमने आमा काई जग्याए नुक्षान देखायी चे एना नाक पास से एक नहनों गसर को थाई गयो शिल्पी ये कहियो पेला मानस से फरीवार ध्यान थी जोयो त्यारे एने एने इन नहनों गसर को देखायो एने शिल्पी ने पूछियो तमने आ मुर्ती नी स्थापना काई जग्याए करवाना छो पेला 20 फूट उच्छा स्थम्ब उपर शिल्पी ये जवाबापे। पेला मानस ना आश्चेडेनों पार न रयो। एना थी कहवाई गयो। भला आदमी। जो आ नानकडी मुर्तीनी स्थापना एटले बदे उच्चेच करवानी होय। तो आवी खोटी मेनच शुकाम। त्या वड़ी कोण जोवानू छे। केना नाकपर नानों गसर को छे। शिल्पी ये पोतानू काम अटकावी ने ए मानस सामी जोय। पजी हसी ने बोल्यो। भाई, मीजु कोई आ वाज जानी के नई। एनी मने खबर न थी। परन्तु हुँ अने मारो भगवान तो आ जानी एच्छी एन। एटलू कही एटलीज एका ग्रता थी। एने पोतानू काम फरीधी शरू करी दी दो। नीही शब्द बनी पेलो मानस ए शिल्पी ने जोई रयो। आ भार्तामा महत बनू ए छे कि कोई आपणा काम ने जोई ने एनी कदर करे ना करे कोई एमा थी खोटू छे साचू छे एवु तारण कड़े के ना कड़े। पण शिल्पी ना मते है। एक काम ने पोते जाने छे कि खराप थायू छे औने बीजा भगवाल जाने छे। एटले एhonे तो बीजा जुवे के ना जुवे.पन पोते करेला काम नो एने संतोश ना थ ईटले एनने बीजी-मूर्थी बनावानी शरुवात करी. बीजी वार्ता छे स्व मुल्यांकन अवे स्व मुल्यांकन स्व एट लेकवो छे एजान हो बहुं सरस वाद छे जो ए परदेश नी वाद छे त्याना एक स्टोर मां एक यूवक दाखल थएो दुकानदार साथे नम्रताथी वाद करीने तेने पबलिक फोन वापरवानी मंजुरी मांगी दुकानदारे हापाडी युवक ना हाथ मैला अने खराब हता एटले ए स्पीकर फोन पर वाद करतो हतो अन्य कोई ग्रहक ए समय स्टोर मा हाजर न होवा थी दुकानदार एनी वाद ध्यानथी सामड़ी रहो हतो सामा छेडे कोई स्त्री वाद करी रही हती युवक ए कहिऊं मैडम तमे मने तमारे त्या लौन कापपानू काम आपी शको खरा सामे छेडे त्या राखेल मानस ने जिवक बोलियो मैडम अत्यारे तमारे त्या राखेल मानस ने जे पगार आपता हो एना करता अडधा पगार थी हुँ लौन कापी आपिश सामे छेडे थी स्त्री ये कहिऊं ना भाई हाल लौन कापपानू काम जे मानस करे छे तेना थी मने कोई फर्याद न थे योवके कहिऊं मैडम लौन कापपानी साते हुँ घर नी आजु बजुनों रस्तोपन साफ करी आपिश अने ए माटे कोई वधरानी रकम वगर पेली स्त्री ये जवाब आप्यो ना भाई आभार मने हमना बीजा कोई व्यक्तिनी जरूर न थे मैं रोकेला मानस्थी मने पूरो संतोष छे अटली वाचित पूरी करी ने खुश-खुशाल चहरे ए योवके फोननों स्पीकर बंद करियो दुकानदार नो फरी एक वार आभार मानी ने ए जवानी तैयारी करतो हतो एज वखते दुकानदारे एने पासे बोलाव्यो एनी बदी वाचित संब्लीने ए पन खुश थे गयो हतो पेली स्त्रीये काम हप्पानी ना पाडी छत्ता युवक्न चहरा पर निराशानी कोई रेखा देखाती के ए जराई उदास पन नोतो थयो टुकमा एनी ए खुमारी एने स्पर्षी गई के ए जे परिस्तिती मा हतो तेम छत्ता ए खुश हतो एनी खुमारी हती अने नी खुमारी न लिदे ए दुखांदार एना प्रते आकर्षायो खुश थायो खतो युवक पासे आव्यो एटले दुखांदारे कहियो युवक पिली स्त्री ए काम आपणी ना पाडी तो पन तो खुश रही शक्यो ए वातज मने खुब स्पर्शी गई छे एने भले ना पाडी परन्तु हुँ तने काम आपपा तैयार छू बोल मारे तिया काम करीश पेला युवक के हस्ता हस्ता ना पाडी दुखांदार ने अत्यन्त नवाई लागी एने कहियो पड़ दिकरा अमना तो तु पेली स्त्री ने काम माटे रिच सर नी आजी जी करी रहो हतो काम नो तु जोई तु तो पछी एवुशा माटे करतो हतो युवक हस्ता हस्ता बोलियो नहीं सर मुझ ए मैडम ने त्या काम करू छू आथू मारू काम केवू छे ए तपासवा माटेज मैं एमने फोन करेलो जे थी करेने मारा काम अंगे मने ख्यालावे दुकानदार ने एक निर्दोश स्मीत आपीने एने विदाईली दी दुकानदार एने जतो जोई रहो अने क्या है सुधी ए यूवक नी स्वमुल्यांकन नी रीत ने बिर्दावत हो रहो स्वाध्याई जोई ए एक्ससाइज जोई ए फर्स्ट एक्ससाइज शे एमसी क्यो वीस पूट उचा स्थम उपर शानी स्थापना करवानी हती तो मुर्ती नी दुकानदार पासे यूवक के कया फोन माटे मंजुरी मांगी पब्लिक फोन माटे दुकानदार ने यूवक नो कयो गुण स्पर्शी गयो हुमारी नो शिल्पी शूँ करी रहो हो तो प्रश्ण ना एक वाक्य माँ जवाब आपो शिल्पी शूँ करी रहो हतो तो शिल्पी आरस्पान्या पत्थर माथी भगवानने मुर्ती बनावी रहो हतो बाजुमा पड़ेली मुर्ती ने शूँ नुक्षान थयो हतो बाजुमा पड़ेली मुर्ती ना नाक पर ननो घसर को पड़ेो हतो युवके दुकान दारने शानी ना पाड़ी युवके दुकान दारने तेमनी दुकान मा काम करवानी ना पाड़ी प्रश्णों ना उत्तर आपो शिल्पी शू विचारी बिजी मुर्ती बनावी रहो हतो शिल्पी ना मते पहली मुर्ती माजे नुक्षान थायेलू हतु ते नुक्षान ते पोते अने तेनो भगवान बनने जानता हता आथी ते मुर्ती सारी बनी नथी तेम विच्चारी ते बीजी मुर्ती बनावी रहो हतो दुकांदार ने केम नवाई लागी तो दुकांदार रे जारे पेला छोकरा ने पोतानी दुकान पर काम आपपानी वाद करी त्यारे ए छोक्राए काम करवानी ना पाड़ी आथी दुकान दारने नवाई लागी युवके स्त्री ने फोन शा माटे कर्यो हतो युवके स्त्री ने पोतान ना काम नी महीती मिलवा जे ते काम करी रयो छे ते बराबर छेके नई स्व मुल्यांकन करवा तेने स्त्रीने फोन कर्यों हतो मानसे बीजी मुर्ती जोई प्रश्णुना उतर आपो आ थोड़ा लाम्बा प्रश्णुना जवाब छे एटले ने विरिते लखी श्यों मानसे बीजी मुर्ती जोई आश्चर्य शाम माटे अनुभव्यों ज्यारे मानस ए शिल्पी पासे पहुँचेओ अने तेना कामनू निरिक्षण करदो हतो त्यारे थेड़े जोईू कि ते जी मुर्ती बनावी रहो छे ते वीज मुर्ती बाजुमा पड़ी छे अने ए बाजुमा पड़ेली मुर्ती जोई तेम छत्ता ए बीजी मुर्ती बनावी रहो हतो एटले मानसे बीजी मुर्ती जोई आश्चर्य अनुभव्यों शिल्पी ए पहली मुर्ती पड़ती कैम मुकी ज्यारे मानसे शिल्पी ने प्रश्ण पूछो के आ मुर्ती बे मुर्ती नी स्थापना करवानी छे त्यारे शिल्पी ए कोईू के ना एकज मुर्ती नी स्थापना करवानी छे त्यारे शिल्पी ए कोईू तो तम्या बीजी मुर्ती कैम बनावो छो त्यारे शिल्पी ना मानवा प्रमाणे पहली मुर्ती मां नाक पर थोड़ो घसर को पड़ेव हतो अने एना कारणे ए मुर्ती सारी बनी नहां हती आथी शिल्पी ए पहली मुर्ती पड़ती मुकी बीजी मुर्ती बनावानू काम शरू करिव हतो स्त्रीये फोन करनार युवक ने नोकरीये राखवनी शा माटे ना पाड़ी ज्यारे युवके स्त्री ने लोन का पनी साथे अन्य काम पन करी आपिश तेवी वाद करी त्यारे स्त्रीये फोन करिनार युवक ने नोकरीये राखवनी ना पाड़ी कारण के ते स्त्री तेना त्या राखेल युवक ना काम थी कुप संतोष पामिला हता। स्त्री नो जवाब युवक साम्बली युवक खुश केम थयो। युवक ये ते स्त्री ने स्वमुल्यांकन माटे फोन करयो हतो। ज्यारे स्त्री ये तेने कहिऊ के महरा त्या काम करनार लोन का अपनार मानस थी ना काम थी तेने पुण संतोष छे। आ बात संबली युवक खुश थयो। स्वमुल्यांकन एटले शू। स्वमुल्यांकन एटले पोतानी जातनू मुल्यांकन करवू। तमे तमारी जातनू मुल्यानकन करियू छे, अवे आ प्रश्णोंनों जवाब तमारे जातेर लखवानों रहे शे, काण के न करियू होए के करियू होए एनों जवाब तमे जापी शको छो, जुई ये, वार्तामा आवता अंग्रेजी शब्दोंनी यादी तयार करो, तेना गुजराती अर्थ लखो, आ एक्सेसाई समरी जाते करवानी छे, विरोधी शब्दा आपो, एक उदारन आप्यू छे, पोतानू पार्कू, जान अजान, नीरस रसीक, ध्यान बेध्यान, संतोष असंतोष, जवाब, सवाल अन्ने प्रश्ण बन्ने जवाब थे शक्से, न तो आ साथ है आपने एक्सेसाईस पन डिसकस करी छे, तो आएक्सेसाईस तम्हें तवारे नोटबुक मां नोट करी ले जो, I hope तमने आ बारता संबडी ने खूब बजा आविया शे, Thank you very much